सभी को नमस्कार, मैं सुनील शर्मा, लेक्चरर कम्प्यूटर साइंस, गवर्मेंट पल्टेक्निक कॉलेज जालावार्ड, आप सभी का आज के इस वीडियो सेशन में स्वागत करता हूँ, उमीद है आप सभी अपने घरों पर स्वस्थ होंगे, एम आनंद से रह रहे होंग तो आज के इस सेशन में हम CS306 जो हमारा BTER का स्लेवर्स का सबजेक्ट कोड 306, कम्प्यूटर नेटवर्क सबजेक्ट है, उसका थर्ड चिप्टर है, वो आज हम स्टार्ट करेंगे, और आज के इस सेशन में हम 3.1 जो टॉपिक है, ट्रांस्पोर्ट लेयर सर्विसेज, च जो फर्स्ट टॉपिक है, उस पर डिसकेशन करेंगे, तो पहले हम इस अध्याय के इस चेप्टर के जो कंटेंट्स हैं, उन पर एक नजर डाल लेते हैं, तो इसमें हमारे पास है ट्रांस्पोर्ट लेयर सर्विसेज, जिसमें हम यह देखेंगे, कि ट्रांस्पोर्ट लेय प्रोवाइड करती है वो किस तरह से करती है जिसमें हमारा addressing, multiplexing यानि कि addressing किस तरह से होती है multiplexing किस तरह से होती है connection established कैसे होगा release कैसे होगा क्योंकि transport layer का काम होता है connection establish करना है फिर reliable delivery कैसे होगी क्योंकि transport layer हमारी दो तरह की services प्रोवाइड करती है reliable और unreliable वो भी हम आगे देखेंगे इस चेप्टर में then flow control and buffering कैसे provide करेगी फिर हम TCP और UDP जो अभी मैंने बात की connection oriented और connection less इन दोनों services के बारे में पढ़ेंगे इस अध्याय में और TCP के पूरा detail में पढ़ेंगे हम कि उसका adder format क्या होता है connection management किस तरह से होता है और TCP congestion control किस तरह से होता है और timer management किस तरह से होता है तो यह हमारी इस चेप्टर की outline है और आज के session में हम transport layer services जो topic है हमारा 3.1 उसका addyana करेंगे तो हम start करते हैं सबसे पहले हम यह देखेंगे कि transport layer से पहले एक नजर डाल लेते हैं OSI reference model पर OSI reference model क्या होता है जैसा कि आप लोगों को पता है मैं उमीद करता हूँ कि इस चेप्टर को शुरू करने से पहले जो previous topics हैं वो आपने कुछ अध्यन कर लिये हैं और आपको basic जो knowledge है वो पता है फिर भी एक छोटा सा हम review डाल लेते हैं OSI reference model क्या होता है हमारा open system interconnection reference model वह model है जो कि ISO international standards organization नहीं provide किया था कि किस तरह से जब हम communication करेंगे तो उसके लिए हमको क्या करना और किस तरह से करना है उमीद है जो आप detail में पढ़ चुका होगे फिर भी एक बार मैं revise करता हूँ सबसे नीचे से अगर हम शुरू करने हो तो पहली layer होती है physical layer जिसका काम होता है physically connection provide करना data link layer का काम होता है node to node delivery से related network layer का काम होता है source to destination transport layer का काम होता है end to end delivery session layer का काम होता है session को बनाना, maintain करना presentation layer का काम होता है कि जो application layer से उसे data मिला उसे presentable form में convert करना और application layer जो कि direct किस से जुड़ी होती है उपर user से जुड़ी होती है तो sender side पर क्या होता है user का जो data है वो application layer पर आता है application layer उसे presentation layer को भेजती है और इस तरह से ये flow होता है sender की side पर जब send करते हैं और receiving side पर क्या होगा same इसी तरह से जो layers होंगी हमारी उसमें flow किस तरह से होगा नीचे से उपर की तरह होगा इसका detail आप OSI reference model से related जो topic है वो आप बढ़के कर सकते हैं हम आगे बढ़ते हैं हमें discussion करना है आज transport layer का तो transport layer में जैसे कि हमें पता है transport layer क्या करती है अभी मैंने आपको बताया कि fourth layer होती है किसकी OSI reference model की first one two three and four तो यह fourth layer होती है और mainly responsible किसके लिए होती है end to end communication over a network यानि कि किसी भी network पर end से end तक end से end का मतलब क्या हुआ कि जिस application ने generate किया था data उस application से लेकर जो application इसके लिए responsible है last जैसे आपने कोई email बेजी तो email आपने किस से बेजी browser से आप बेजोगे तो उसका दूसरा end क्या होगा source end तो क्या हुआ इसका browser यह source है हमारा source node और अगर मैं इसको कहूँ कि यह destination node है तो इसकी responsibility जो है transport layer की वो क्या है कि जिस application ने इसे generate किया है जैसे browser से email generate होई तो वो destination पर browser तक पहुचनी चाहिए यह होता है हमारा end to end जो यहाँ पर हमने लिखा है कि end to end communication data link layer का काम होता है node to node यानि कि एक node से दूसरी node नेट वागर में जैसे कि हमें पता है बहुत सारी node हो सकती है जिन से ओके data जाएगा तो एक node से दूसरी node तक यह responsibility होती है data link layer की फिर network layer की होती है source से destination तक यानि कि यहाँ से लेकर यहाँ तक अब source में और destination machine में जो device होगा हमारा source या destination उस device में एक साथ एक से जादा applications रण हो रही है जैसे email भी open कर रखी है आपने media player open कर रखा है एक और दूसरी कई तरह की MS office open कर रखा है तो किस application को उसमें से वो receive होना है या पहुचाना है ठीक है ऐसे करके आपने अलग-अप्लिकेशन रण कर रहे हो आप और यहां पर भी destination पर भी अलग-अप्लिकेशन रण हो रही है पर finally यहां से अगर email से generate हुई है तो वो यहां browser पर ही receive होनी चाहिए यहनि कि उस related जो app है उसी application पर वो receive होनी चाहिए यह mail ने responsibility की होती है हमारी transport layer की फिर आती है transport layer services तो उनको discuss करने से पहले हम जो main task है जो मुख्य कार रहे हैं हमारी transport layer के उनके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं तो पहला तो काम है कि transport layer एक transport connection provide करती है इसको अगर हम पढ़ें तो हमने लिखा एक transport connection प्रदान करना जो की communication system के बीच एक end to end connection होता है जैसा अभी हमने discuss किया कि जो दो devices होंगे हमारे source से destination उनके बीच end to end ये source है ये destination है इस पर ये इसका last end है end मतलब sira वो sira जहां से application generate हुई है यहां से लेकर यहां तक पहुचने की पूरी जिन्नादारी किसकी है transport layer किया ये सबसे main काम है इसका फिर उसके बाद है कि source से destination तक data के पहुचने के लिए एक विश्वस्निय लागत प्रभावी विश्वस्निय और cost effective reliable and cost effective विश्वस्निय और लागत प्रभावी यानि कि कि ऐसा connection प्रवाइड करे जो कि विश्वस्निय हो जिस पर data हम बेजें तो हमें ये विश्वास हो कि ये पहुच जाएगा ये complete पहुचेगा destination तक और cost effective भी हो ऐसा नहीं हो कि cost बहुत जादा हो और इसके अलावा within application presentation और session entities के बीच में transport connection स्थापित करना स्थापित नियंत्रित और connection को बंद करना यानि कि इस source से destination की जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा सबसे पहले connection को establish करना यानि कि connection बनाना अभी आगे हम इस chapter को जब हम पढ़ेंगे तो इसमें आएगा हमारा reliable और unreliable connection oriented और connection less तो connection oriented की ही बात करेंगे जब उसमें discuss करेंगे हम इसको बात डिटेल में कि connection पहले यहाँ से यहाँ तक connection बनाना पड़ेगा इसको ठीक है जब यह connection बन जाएगा तो जब तक data transmit हो रहा है तो उस connection को close करना या बंद कर दिना यह कारे भी किसका रहेगा हमारा transport layer का रहेगा अब transport layer की services की अगर हम बात करें तो mainly तीन तरह की services इसके अंदर होती है transport layer services पहली होती है हमारी type of services जो अभी हमने discuss की connection oriented or connection less दूसरी होती है quality of service quality of service में हम हर एक layer जो होती है OSI reference model की जब हमने बढ़ा था तो उसमें हमने यह देखा था कि हर एक layer OSI reference model की अपने से higher जो layer है उसको क्या करती है services provide करती है जितनी भी layers होती है हमारी इसके अंदर साथ तीक है हर layer अपने से नीचे वाली और उपर वाली दोनों जब transmission की हम बात कर रहे है send करने की तब तो नीचे की तरफ flow होता है जैसे हमें पता है और जब receiving side की बात करेंगे तो यह क्या हो जाएगा नीचे से उपर को flow होगा और physically यह क्या होगा connected होगा किसी ने किसी माद्यम द्वारा wired या wireless medium से यह connected रहेगा इसका responsibility क्या होती है कि अपने से उपर वाली जो layer है उसको services provide करना यह सबसे main काम है तो यहाँ पर type of services में क्या आएगा कि जो transport layer है यहाँ पर जो transport layer है और transport layer के उपर कौन से होती है अभी हमने देखा था दुबारा देखते हम network layer है transport layer के नीचे कौन से है network layer और उपर की तरफ है session layer तो जब हम send करने की बात करेंगे कि हम data send कर रहे है तो यह किसको services provide करेगी network layer को और जब receiving event की बात करेंगे तो यह किसको services provide करेगी session layer को तो transport layer, network layer और session layer दोनों को services provide करती है according to send कर रहे है या हम receive कर रहे है उसके according तो उन services को यह क्या करें आगे की तरफ उन services में यह क्या होना चाहिए उसकी quality को improve करें quality of service में वो point आएंगे अभी आगे देखेंगे हम इसको detail में फिर उसके बाद आता है हमारा connection management services तो connection management services में हमारा क्या आएगा जो हमने बात की की connection को स्थापित करना यानि के connection establish करना उसको बनाए रखना maintain करके रखना और last में उसको connection को close या बंद कर देना क्योंकि जब connection बंद कब करेंगे जब दोनों में से कोई भी एक force या destination कहता है कि मुझे data up transmit और नहीं करना है मैंने data transmission जो करना था वो complete हो गया है या किसी वज़े से source या destination दोनों में से कोई एक network से हट जाता है तो उस case में connection open नहीं रह जाए suppose कि ये आप net से data transfer कर रहे है एक से दूसरे पर किसी वज़े से ये connection बना हुआ है और किसी वज़े से ये network से हट जाता है suppose इसका internet का connection बादित हो जाता है किसी भी वज़े से तो क्या होगा उस case में तो उस case में ये अकेला है और ये data connection तो क्योंकि खुला ही है ये तो भेज ही रहा अपनी तरफ से data क्या होना चाहिए उसके लिए कि अगर दोनों में से कोई एक भी हट जाता है network से क्या होना चाहिए connection भी close हो जाना चाहिए यह safety का feature होता है security के लिए ताकि कोई भी unauthorized यहां से connection दुबारा बना ना ले आगे देखेंगे हम इसको भी detail में तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे type of services तो type of services में जैसे मैंने अभी आप से discuss किया कि दो तरह की basic services होती है जो की कौन-कौन से होती है हमारी connection oriented और connection less connection oriented का मतलब क्या है हमारा connection oriented का मतलब है कि ऐसी सेवा जिसमें पहले एक logically एक path established किया जाएगा यानि कि एक path निर्धारित किया जाएगा कि जो भी यह connection हमारा बनेगा source से destination तक इस source से destination तक data किस-किस node से होकर पहुचेगा logical होता है यह path physically जरूरी नहीं होगी same path बने और हर बार होई follow पर logically क्या होगा यह दोनों आपस में connect होंगे उसके लिए बहुत सारी modes होती है hand checking modes होती है अलग-लग तरीके होते है path establish करने के वह एक अलग topic है तो उसको अलग topic ही रहने देते हैं हम यहाँ नहीं लेके आते तो क्या होगा यहाँ पर connection oriented service में क्या होगा क्या use करती है जो transmission शुरू करने से पहले एक तार की यानि logical path की स्थापना करती है फिर उसका रख रखाव करती है और समाप्ती का उपयोग करती है यानि कि जब तक data transmit करना है तब तक ओ connection बनाई रखना पहले तो connection बनाना शुरू करना स्थापित करना एक connection फिर उसके बाद जब तक data transmit हो रहा है तक तक उस connection को बनाई रखना और तो जब connection खतम हो जाता है हमारा कि किसमें होगा हमारा connection oriented service में होगा तो connection oriented service में generally handshaking इसमें use की जाती है जिसमें source क्या करेगा, source सबसे पहले एक request बेजेगा destination को फिर destination उस request का reply करेगी acknowledgement की form में यह यहाँ से request बेजेगा कि मुझे आपसे connection establish करना है जिसमें यह reply बेजेगा acknowledgement अगर connection यह establish करने के लिए connection बनाने के लिए तयार होगा तो acknowledgement यह बेज देगा और यह आने के बाद फिर actual में data transmission शुरू होगा दोनों के बीच में तो इस तरह से connection इस्तापित किया जाएगा और connection बनाये रखना कि दोनों के बीच में जब तक data transmit हो रहा connection चलता रहना चाहिए data transmit होता रहना चाहिए और last में दोनों में से कोई एक जब भी कहता है कि हाँ मैं connection बंद कर रहा हूँ तो उसके लिए भी यह क्या करता है signal बेजता है और signal से वापस reply जब मिल जाता है तो connection close कर देता है अभी आएगा हमारा connection management services जो भी हम देखेंगे इसमें third type जो है services की उसमें detail में देखेंगे इसमें तो यह connection oriented services है और connection oriented services क्योंकि इसमें क्या है एक connection logical connection बना के data बेजा जाता है तो यह क्या होता है हमारा reliable विश्वरस्थनिये है ठीक है reliable data transmission होता है इसके अंदर जब connection oriented और connection less का जो हम compare करते है तो पहला तो इसमें जो comparison होता है वो यह होता है कि इसमें connection स्थापित होता है connection oriented में connection less में नहीं होता है logical path before transmission और दूसरा जो main difference होता है कि जो connection oriented है क्योंकि connection बना रहा है इसलिए किया है, reliable है, जब एक connection बन गया, हमारे पास पूरा path अवेलेबल है, तो हम क्या मानते हैं कि हमारा reliable ही होगा transmission, although 100% reliable, कोई भी नहीं देता है हमें connection, पर comparatively, जब हम compare करेंगे connection less से, तो ये उसके मुकाबली क्या है, विश्वस्नी है या reliable है, किसके सापेक्ष में, flow control, error control और delivery, यानि कि जो data, packet जो हम deliver कर रहे हैं, जो data हम deliver कर रहे हैं, उसकी delivery हम मानते हैं कि इसमें अधिक विश्वस्नी है, flow control, इसमें अच्छे से control होता है, data का flow, क्योंकि दूनों आपस में communicate कर लेते हैं, पहले से ही, कि हमें data बेजना है, तो किस speed पर बेजना है, और उन सब मु error आ सकता है, otherwise error इसमें नहीं आता है, जब हम इसकी बात करते हैं, फिर next आता है हमारा connection less service, connection less service जो होगी हमारी, उसमें क्या होगा, जैसा कि हमारे mobiles के case में normally होता है, हम क्या करते हैं, SMS बेजते हैं, तो हम अपना data बेज देते हैं, सामने वाला network में है, नहीं है, उस चीज़ इसको हम बिल्कुल भी नहीं देखते हैं, हम direct क्या करते हैं, हम direct अपना data बेज देते हैं, जब भी वो network में आएगा, हम यह मानते हुए, तो वो उसको receive कर लेगा, जैसा normally हमारे text message हम बेजते हैं, यहां, आप WhatsApp पर message बेजते हैं, सामने वाले नेप चला रखा है, नहीं चला बंद है, phone बंद है, mobile बंद है, network से बाहर है, उसकी network में आ रहा है, फिर भी हम क्या करते हैं, database देते हैं, तो यह क्या होता है, connectionless service है, और connectionless service में क्या होगा हमारा, जो connection oriented में हमने देखा कि कि किसी भी तरह का इसमें, पत की स्थापना या रख रखा नहीं होता है, direct data को direct send कर देगा, अब यह networks होता हो, अपने आप कप पहुंचा और कैसे पहुंचा वो अपने आप network maintain कर लेगा, इसको, कोई भी इसको, source को, जो source protocol है, जो हमारी, उसमें किसी को भी यह maintain नहीं करना होता, इसलिए, यह क्या है, unreliable है, और unreliable क्यों है, क्योंकि कोई भी path establish नहीं ह हो रहा है, simple जैसे मैंने example दिया, आपको कि SMS आपने type किया, SMS और type करके direct send कर दिया, अब यह पहुंचा या नहीं पहुंचा इसकी कोई guarantee नहीं है, क्यों नहीं है, इसकी guarantee क्योंकि हमने सामने वाले जो device है, जिसको आप बेज रहे थे, आपका मित्र है, जो भी है, तो उससे आ आपने पहले बात नहीं की है, इसलिए आपका connection establish होके data पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, इसकी कोई guarantee नहीं है, यहीं इसके विपरीत अगर हम यह देखें, connection oriented में, connection oriented में आप क्या करते हो, आप phone करते हो, और phone करके, जब तक सामने वाला phone नहीं उठा लेता है, तब त क्या हुआ आपके बीच में, एक आपके बीच में आपने request, आपने उसको phone मिलाया, तो आपने request की कि मैं आपसे data send करना चाहता हूँ, आपसे बात करना चाहता हूँ, communicate करना चाहता हूँ, उसने phone pick किया, और pick करने का मतलब है कि वो भी आपसे connection establish करना चाहता है, आपसे बात करना चाहता है और वो आपको response में connection establish करने की स्थापित करने की permission देता है phone को receive करके call को आपकी और फिर उसके बाद में आप दोनों के बीच में दोनों devices के बीच में क्या होता है data का transmission होता है तो यह basic difference है किसमे connection oriented services और connection less services में इसको और detail में हम इस chapter में पढ़ेंगे जब हमको TCP और UDP पढ़ना है हमारा तो उसमें यह दोनों ही example है किसके connection oriented और connection less services के next है हमारे पास type of services के बाद quality of services quality of services का जैसा अब यह मैंने discuss भी किया था कि हम यह देखते हैं कि हर एक layer अपने से higher layer जो है उसको service provide करते है तो transport layer इसके उपर और नीचे जो layers है session layer होती है उपर की तरफ और नीचे की तरफ होती है हमारे network layer होती है जैसा भी हमने डाइग्राम में देखा था तो इन दोनों को यह क्या करती है quality of services प्रोवाइड करती है quality of services में क्या आएगा मुक्थय आ रहे है तो यह हो गया कि उसको improve करना है services को जो network layer में services provide करनी है उनको भी ये improve करती है तो इसमें क्या-क्या point आएंगे सबसे पहला है इसके अंदर connection establishment delay यानि के connection बनाने में जो समय लग रहा है वो कम से कम होना चाहिए ऐसा transport layer प्रयास करती है फिर उसके बाद है connection establishment failure probability connection बनाने में जो प्रयास कर रहा है उसमें कितनी बार failure की कितनी समभावना है यानि कि 10 बार प्रयास किया connection establish करने का उसमें से कितनी बार connection बन गया suppose 10 में से 3 बार हमारा connection नहीं बना तो जितनी बार नहीं बना तो हम इसकी probability calculate कर सकते है कि 10 में से 3 ही बना है तो वो जो probability है इसकी वो probability क्या होनी चाहिए हमारी कम से कम होनी चाहिए कि failure probability क्या है connection establishment की कम से कम है यादिकतर बार क्या होना चाहिए connection बन जाना चाहिए फिर उसके बार next है throughput, throughput क्या होता है हमारा कि एक बार में जितना हम data भेज रहे हैं source destination तक वो अधिकतम data पहुँचना चाहिए अधिकतम कितना 100% तो हम तो यही चाहेंगे कि जो अमारी services provide कर रही है हमको जोगी network provide कर रहा है वो क्या करे 100% data हमारा source destination पर पहुचना चाहिए तो throughput क्या होना चाहिए हमारा? 100% होना चाहिए, Highest होना चाहिए, Maximum होना चाहिए, 100% तो संभव नहीं हो पाता है, बहुत से factors होते हैं, जैसे हमने पहले भी पढ़ा है, कि जिसकी वज़े से data loss हो जाता है, Next point आएगा इसमें, Transit Delay, Transit Delay मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने में, जो समय लग रहा है, जो Delay हो रहा है, उस Delay की बात किर रहा है, वो Delay भी क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, क्योंकि Network में क्या होगा, बहुत सारी Node होंगे बीच में, तो उन Nodes के बीच में कम से कम Delay होना चाहिए, फिर उसके बाद आता है हमारा Acceptable Error and Loss Levels, कि कितना हद तक हमारा जो Data है, उसमें हम Error या Loss को Afford कर सकते हैं, जैसे अगर मैं Voice Data की बात करूँ, या Video Data की बात करूँ पहले, Audio, Video और Text तीन तरह का Data हो सकता है, हमारा General जो होता है, तो वीडियो के अगर हम बात करें, तो वीडियो में आपने देखा होगा कि Data Loss जो होता है, वो Acceptable जो होता है, वो थोड़ा High होता है, क्यों कि वीडियो में देखकर हम आगे और पीछे के फ्रेम को आराम से, जो Human beings हैं, हम उसको समझ सकते हैं, उसका Idea लगा लेते हैं, कि शायद इसके आगे पीछे यही चीज थी, तो उसमें Data Loss एक दो फ्रेम का हो भी जाएगा, तो कोई Problem नहीं आएगी, पर अगर Audio की बात करें, तो Audio में वीडियो के Comparatively जो Acceptance है, Error की, वो कम होती है, क्योंकि माल लो, बीच में से कोई Main शब्द है, आपकी बातचीत के वही उड़ गाए, कि मैं यहाँ पर, या मैं कल तुमारे घर गाभ, यानि कि बीच में आप यह आपको समझ नहीं आ रहा, आ जाऊंगा, या नहीं आऊंगा, तो Main जो शब्द वही अगर गायब हो जाता है, तो क्या होगा, हमें पता नहीं चलेगा, Proper Information नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर Acceptance जो है, Rate जो है, Level जो है, वो क्या होता है, वीडियो के Case, Comparatively, कम होता है, यानि कि कम से कम Loss होना चाहिए, और Text की Case में तो बिलकुल ही कम होना चाहिए, क्यों क्योंकि Text में तो Data हमारा अगर Loss हो गया, तो कुछ बचेगा ही नहीं उसके अंदर तो, Next है हमारा Priority Levels, कि Data जो हम बेज रहे हैं, अलग-अलग हमारे पार Source हो सकते हैं बेजने वाले, तो वो अलग-अलग तरह का Data बेज रहे हैं, तो अगर उनमें से कोई ऐसा Data है, कोई ऐसा Source है, जिसके Data को हमें पहले बेजना है, तो वो Facility में हमें मिलनी चाहिए, अधिक से अधिक ताकि कोई भी हमारी Information को Access ना कर सके बाहरी वेक्ति, रेजिलियन्स का मतलब कि जो हमारा System है, वो Full Proof होना चाहिए, जो भी हमारे Environmental Effect हैं या दूसरे जो भी Network को प्रभावित करने वाले कारक हैं उन सबसे यह क्या रहना चाहिए, स्ट्रॉंग रहना चाहिए, मजबूती से लडने वाला होना ची रेजिलियन्स होनी चाहिए उसके अंदर, फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा इसके अंदर, ट्रांस्पोर्ट लेयर सर्विसेज में, यह झालाओ है, यह हम अभी डिसके बारे में, कि जब connection बनेगा तो उसके लिए connection oriented service में इसको connection establish करना, उसको maintain करके रखना और फिर उसको close करना, उसको समाप्त करना और इसके लिए कई सारे primitive ये use करता है कौन-कौन से primitive होते हैं primitive का मतलब यहाँ पर है कि इसके लिए जो commands ये use करेगा जब हम देखेंगे इसको, जैसे listen command होती है हमारी सुनने के लिए, listen मतलब सुनना ठीक है, listen command का मतलब कि listen mode में वो उसको सुन रहा है connect command का मतलब कि मैंने बेजा कि मैं connect करना चाहता हूँ आपसे send command का मतलब send करना data, receive का मतलब yes I am ready to receive कि तब मैं ये signal बेजूँगा कि receive signal बेज दिया है, यानि कि मैं receive करने को तयार हूँ disconnect मतलब connection को disconnect करने के लिए connection बंद करने के लिए दूसरी जो service होती है हमारी connection less क्यूंकि मैंने आपको उसमें बता दिया कि उसमें हम पहले से कोई भी, इनमें से कोई भी इस यूज नहीं करते हैं कि connection स्थापित होगा फिर रख रखाव होगा और समाप्ती होगी तो उसके लिए कुछ special primitives अलग से नहीं होते हैं उसके लिए direct send कर दिया जाता है data को network के द्वारा तो यहां पर यह primitives हैं इसको हम आगे जो हमारा topic है उसके अंदर detail में discuss करेंगे TCP और UDP जो हैं यह दोनों connection oriented और connection less के ही एक्जामपल है तो आज का जो हमारा topic था transport layers services यह यहीं पर समाप्त होता है इससे संबंदित आपकी कोई भी query हो या feedback हो तो आप मुझे मेरी email id sunil13982 at gmail.com पर mail कर सकते हैं मैं आपके किसी भी समस्या के समाधान के लिए तक पर हूँ और reference के लिए अगर आप जाना चाहें तो मैंने इस presentation के लिए विभिन internet की sites, articles और दूसरे sources को काम में लिया है और मुझे रूप से मैंने जो second है यह हमारा data communication and computer networks यह जो book है इसके author है Dr. Sanjay Pahooja जी और standard publication की है मुझ इसके रूप से मैंने इसको refer किया है और इसके अलावा जो frozen की और tenant bomb की book जो आती है computer network की और data communication की उनको भी in presentation में और आने वाली presentation में जो हम पढ़ेंगे इस से related is chapter से related तो मैं इन सभी को भी धन्यवाद ग्यापित करता हूँ और आभारी हूँ मैं इनकी books की और websites का जिसके मा लेकर के आया था तो आज के session के लिए इतना ही धन्यवाद